नमस्कार, मैं अभिषेक कुमार और आप देख रहे हैं Sports Hour. Dharamshala में भारत और NewZealand के बीच वर्ल्ड कप का सबसे अहम मुकाबला खेला जा रहा है, लेकिन इस मैच में सबकी नजरें होगी virat kohli के ऊपर, जो पिछले मैच में धमाकेदार शतक करके टीम India को जीत दिलाकर वापस से यहां Dharamshala पहुंचे हैं। और Dharamshala में virat kohli का जो Record रहा है, जो स्टैट रहा है, वह शानदार रहा है। Dharamshala में आपको बता दें, विराट ने अब तक कुल चार मैच खेले, जिसमें दो सौ पचपन रन विराट ने बनाए हैं। और विराट इकलौते इस अभी जो टीम India खेल रही है Dharamshala में, इस टीम India के प्लेइंग इलेवन में इकलौते ऐसे बल्लेबाज हैं जिनके नाम ओडीआई में Dharamshala में शतक भी दर्ज है। तो विराट ने यहाँ पे एक शतक और एक फिफ्टी लगाया है Dharamshala में अपने पिछले खेले चार ओडीआई मुकाबलों में। तो ये तो विराट का एक अलग स्टैट रहा है Dharamshala का, लेकिन NewZealand के खिलाफ विराट का स्टैट शानदार रहा है। NewZealand के खिलाफ भी विराट ने शानदार बल्लेबाजी की है। और क्या कुछ स्टैट रहा, अब एक बार आपको स्टैट दिखा देते हैं। तो ये देखिए, NewZealand के खिलाफ जब जब भारत को विराट की जरूरत पड़ी है तब तब विराट वहां पे आकर खड़े हुए और संकट मोचक बने। एक हजार चार सौ तैंतीस रन विराट ने NewZealand के अगेंस्ट ओडीआई में बनाए। तीस मैचों की उनतीस पारियों में विराट, ये आप देख पा रहे होंगे, विराट का इस दौरान जो एवरेज है सबसे बेस्ट एवरेज पचपन दशमलव ग्यारह एक एक, fifty five point one one, तो पचपन से ऊपर का एवरेज NewZealand के खिलाफ विराट का रहा है। और एक हजार चार सौ तैंतीस रन, जिसमें पांच शतक और आठ फिफ्टी है। जी हाँ, ये बहुत ही बहुत ही लाजवाब आंकड़े। तीस मैच की उनतीस पारियों में NewZealand के खिलाफ पांच शतक और आठ फिफ्टी और पचपन का स्ट्राइक रेट। तो आप समझ पा रहे होंगे NewZealand के खिलाफ virat kohli पे क्यों सबकी नजरें रहने वाली और विराट क्यों अहम फैक्टर, एक्स फैक्टर साबित होने वाले इस मैच में भारत के लिए। क्योंकि जब जब NewZealand की तरफ से चाहे ट्रेंट बोल्ट हो, टिम साउदी रहे हो या मैट हेनरी हो, लॉकी फर्गूसन, जब जब इन लोगों का तूफान आया है तो वहां पे एक इकलौते बल्लेबाज टीम India के ऐसे खड़े रहे जो virat kohli ही रहे, और तभी ये स्टैट आप देख पा रहे होंगे। और इस वर्ल्ड कप में भी virat kohli शानदार फॉर्म में दिख रहे हैं। तो एक बार इस वर्ल्ड कप में जो विराट का परफॉर्मेंस रहा है वो आपको एक बार बता देते हैं। अब तक अपने इस वर्ल्ड कप के खेले चार मुकाबले देखिए आप virat kohli के। ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ एक सौ सोलह बॉल पे पचासी रन, इसके बाद अफगानिस्तान के खिलाफ छप्पन गेंदों पे पचपन नाबाद रन, पाकिस्तान के खिलाफ जल्दी वो चले जाते हैं अट्ठारह गेंदों पे सोलह रन करके। लेकिन जो लास्ट मैच हुआ है बांग्लादेश के खिलाफ, किस तरीके से टीम को छब्बीस रन जीत के लिए चाहिए था, विराट को छब्बीस चाहिए था, इसके बावजूद विराट ने वहां पे सत्तानवे बॉल पे एक सौ तीन रन की not out पारी खेली और अपना शतक भी किया, टीम India को जीत भी दिलाई। तो virat kohli इस मैच में NewZealand के खिलाफ अब तक भारी पड़ते आए हैं और एक बार फिर से Dharamshala में सबकी नजरें विराट के ऊपर होगी। तो हमने आपको बताया क्यों विराट एक्स फैक्टर साबित हो सकते हैं इस मैच में, जो NewZealand के खिलाफ विराट का स्टैट रहा है, जो Dharamshala में विराट का स्टैट रहा है, इकलौते बल्लेबाज है Dharamshala में शतक लगाने वाले। तो एक बार फिर से यहाँ सबकी नजरें विराट पे होने वाली है और हम सभी उम्मीद करते हैं कि विराट जिस तरीके की प्रचंड फॉर्म में है वो अपना फॉर्म इस वर्ल्ड कप में बरकरार रखे, क्योंकि NewZealand को हराना, अगर भारत को वर्ल्ड कप जीतना है तो आपको सेमीफाइनल या फाइनल में यही टीम है जो फिर से मिलने वाली है। तो NewZealand को हराना बेहद जरूरी है टीम India के लिए। और टीम India इस वक्त जिस तरीके से खेल रही है, जिस तरीके से आज का मैच खेल रही है Dharamshala में, शानदार लय में टीम India दिख रही है। तो हम सभी को उम्मीद है कि एक बार फिर भारत इस मैच में NewZealand को हराकर पिछले सभी मुकाबलों में जो हार मिली भारत को वर्ल्ड कप में, उस हार का बदला लेगी और टीम India मैच जीतेगी। बाकी आपको क्या लगता है भारत की तरफ से इस मैच में कौन टॉप स्कोरर रहने वाले हैं, virat kohli का परफॉर्मेंस इस मैच में कैसा रहेगा, आप अपनी राय हमें कमेंट बॉक्स में जरूर दें। इस वीडियो में इतना ही। जय हिंद, जय भारत।